एपिसोड 686 यह कैसी तस्वीर उसके साथ खड़े दूसरे दर्बान ने कहा अरे काहे का खास ये बड़े लोगों का खास कोई नहीं होता ये तो बस अपने जरूरत के हिसाब से लोगों को अपने करीब आने देते हैं और जरूरत निकल जाए तो दूर धक्का दे देते हैं जैसे आज बिचारे महादेव भाईया के साथ हुआ, वैसे महादेव भाईया भी तो कुछ जादा ही होश्यार समझने लगा था अपने आपको, देखो महादेव भाईया बुरा नहीं मानना, लेकिन क्या तुम्हें सही ना हूँ, छोटे मालिक ने तुम्हारे सिर पर हाथ क् तो अपने साथियों को ही अपने से नीचे समझने लगे, बताओ, फिर ऐसा तो होना ही था, महादेव ने उसे घूर कर देखा तो वो छटपटा कर बोला, नहीं, नहीं, हम लोग तुम्हें तुम्हें समझा रहे हैं कि अपने तो अपने ही होते हैं, ये बड़े लोग कभी किसी को अपना थोड़ी न मानते हैं, आज तुम्हारे साथ ऐसा हुआ है, कल को किसी और के साथ हो सकता है, आखिर ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने तुम्हें इस तरह सब के सामने धक्का दे दिया, देखो तो चारों तरफ से सब तुम्हें ही देख रहे हैं, महादेव ने ध् जहस या फिर छगड़ा हुआ था महादेव अपने नाखुनों को अपनी मुठ्टी में गारते हुए बहुत हो गया जाओ यहां से तुम लोगों को कोई और काम नहीं है क्या महादेव इतने गुस्से में बोला था कि सब जल्दी-जल्दी वहां से भाग गए हवेली में महादेव महादेव की बढ़ते कदम थम गए उसने अपनी आखों में उत्रे गुस्से को काबो में किया और सामानी बढ़ने की कोशिश करते हुए पीछे पलट कर सुमेर की तरफ देख और बोला जी माले सुमेर निकाहा यार में कुछ जादे रियक्ट कर गया मुझे ऐसा कमी नहीं हो कि लेकिन तुम थोड़ा सा अपनी बातों को काबो में रखा करो समझ रहो ना मादेव ने हां में सिर हिला कर कहा मालिक मैं चलता हूँ डॉक्टर के आने से पहले इसारी तैयारी कर लो सुमेर बोला हाँ जाओ अचानक सुमेर को ध्यान आया कि उसे जो औरत कॉ कर लगाना था कि आखिर वो है कौन कि सोचते हुए सुमेर ने अपने किसी दोस्त को कॉल मिलाया और बोला मैंने वो नंबर तुमें भीज दिया है पीस ज़रा मालूम करो मैं तुम्हारे कॉल का इंतिजार कर रहा हूँ मुझे बताओ कि वो नंबर किस नाम पर अलॉट किय किसी इंसान का नाम तो नहीं हो सकता इसका मतलब साफ है कि किसी ने यूँ कुछ फेक नाम वहाँ पर डाल रखा है इसलिए उम मैं चाहता हूँ कि तूम पता लगा कर मुझे बताओ कि ये सिम किस के नाम पर है कॉल डिस-कनेक्ट करने के बाद सुमेर बोला अब बहुत तो यह जो भी मुझे छोटे-छोटे अमाउंट मिल रहे हैं वो बड़े-बड़े अमाउंट में बदल जाएंगे इतना बोलते हुए उसके होटो पर एक बड़ी ही शातिर से मुस्कुराहट चा गई एक परूम जहां सुबेर उस ओरत के बारे में जानने के लिए परिशान ह हो रहा था वहीं दूसरी तरफ रितू और तारा घर के सारे काम जल्दी-जल्दी कम्प्रीट कर रहे थी तारा ने सफाई की रिस्पॉंसिबिल्टी दी किचन को क्रीन करते हुए उसने रितू से पूछा आज सो कॉल्ड आंटीरी दिख रही रितू ने कहा पता नहीं आज सकता है और अभी घर पर कोई नहीं है मुझे अच्छे तरीके सा उस कम्री की तलाशी लेनी होगी तारा भी इतना सोची रही थी कि रितू ने कहा बिल्कुल नहीं सोचना भी मत रितू की इस बात पर तारा ने चौंकते हुए कहा क्या मतलब तुम क्या बोल रही हो रितू तुम यही सोच रही हो ना कि अभी कोई नहीं है घर पर तो तुम उस कम्री की तलाशी लेना चाहती हो तारा है तूरा है रितू ने कहा तुम्हारे चेहरे पर यह जो एक्सप्रेशन है ना उससे साफ पता चल रहा है तारा पोली तो तो उसमें क्या प्रॉबलम है रितू प्रॉब्लम तो कुछ नहीं है, लेकिन अगर उसे पता चल गया ना तो वो भी ठीक नहीं होगा, याद नहीं ध्रोड ने क्या कहा था, उसे भनक तक नहीं लगनी चाहिए कि हमें उसके बारे में कुछ भी पता है, तारा नहीं कहा, कुछ नहीं होगा, तुम बस ये धियान र हमें से कोई उसकमरे में जाने की सोचता थक नहीं है, और तुम कह रहे हो, तुम उसकमरे में जाकर छानबीन करोगी, उसकमरे में जाकर तुम्हें क्या पता चल जाएगा, तारा नहीं कहा, वो तो मैं भी नहीं जानती लेकिन पता नहीं क्यो, मेरा मन कर रहा है कि एक बार म तुरितु बोले, वैसे सच कहूं तो ये सुनने में तो बहुत एकसाइटिंग लग रहा है, लेकिन मुझे बहुत डर लग रहा है, तारा बोले, डरने की क्या बात है, और वैसे भी हमारी लाइफ में डरने जैसा कुछ रह नहीं गया, तो तुम जाओ, जल्दी गेट के पास से बन था, तारा ने हैंडल खोला, जाने क्यों उसका दिल पेजी से थड़कने लगा, तारा बोली, पता ने क्यों, आज इस कमरे बे कदम रखते हुए, मुझे एक अजीब सा ऐसास हो रहा है, तारा ने देखा उस कमरे की खिर्की जो पहले हमेशा खुली रहती थी, वो न किचन में गई और एक मुंबत्ती जला कर ले आई, और दोबारा धीरे से कमरी के अंदर गई, तभी रितु बोली, क्या कर रही हो, जल्दी करो ना, तारा ने कहा, यार इस कमरे में पूरा अंधीरा है, खिड़की भी बंद है, इसलिए मैं ये मुंबत्ती जला कर लाई हू समझ भी नहीं आता है, इस कमरे को इस तरह से गुप्त काक्ष बना कर क्यों रखा हूँ है, मुझे तो लगता है हम लोगों ने इस तरफ से कुछ जादा ही लापरवाई की है, और उसने इस बात का पूरा-पूरा फायदा उठाय है, रितु बोली, वो सब छोड़ों चो कर इतना के कर रितु वापस दर्वाजे के पास चली गई और वहीं सीडियों पर बैठ कर अपने मुबाईल में कुछ करने लगी, लेकिन उसका पूरा ध्यान बाहर की तरफ ही था कि अगर बाहर से कोई आए तो वो तुरंट तारा को सतर्थ कर सके, तारा को इस कमरे में कुछ वो अपने साथ लेकर आई थी, जानी तारा के मन में क्या आया, उसने उस बैग को खोल कर देखने का फैसला किया, तारा ने तीरे से उस बैग को खोला तो उसने देखा उसमें कपड़े रखे हुए थे, तारा बोली चै मैभी इस बैग को देखने बैठ गयाये, जाहर सी ब वो दिखने में पीला पड्चुका था, ऐसा लग रहा था, जैसे काफी पुराना था, थारा ने उस बोतल को खोला और कागज के तु्ख्डे को निकाला, जैसे उस कागज के तुख्डे को तारा ने अपने हाथ में लिया, तभी अचानक से धम से दर्वाजा बंग उँआ, को समझ ही नहीं आए कि एक सेकंड में ऐसा क्या हो गया लेकिन तारा चाहकर भी अपनी जगह से उठने ही पा रही थी अब उसका पूरा ध्यान उस कागस के टुकड़े पर था वो बाहर से आरे रितु की आबाज को एक नूर करती हुई मुंबत्ती की रौश्णी में उस कागस के टुकड़े को देखने लगी ऐसा लग रहा था जैसे कि वो कागस का टुकड़ा कई बार फोल्ड किया गया था तारा एक एक करके उस फोल्ड को खोलने लगी और उसे जमीन पर रख दिया वो एक चौकोर टुकड़ा था जो काफी बड़ा था जिस पर काले रंग से अजीब सी पेंटिंग जैसा कुछ बना हुआ था वो पेंटिंग क्या थी वो क्लियर समझ में नहीं आ रहा था तारा अपने बन में बोली ये किस तरह की पेंटिंग हो सकती है तभी उसे लगा शायद उसने उस पेंटिंग को लटा रखा है उसने दूसरी तरफ से उस पेंटिंग को देखा तो उसकी आखें हैरानी से बड़ी हो गए क्योंकि वो पेंटिंग एक विशाल मूर्ति की थी जो कि डिखने में बड़ा भयंकर लग रहा था उस शित्र में वो ऐसा लग रहा था जैसे अभी बोल पड़ेगा उसके आज पास एक अजीब तरीके से काले रंग से छोटी-छोटी आकरिती बनी हुई थी तारा अपने मन में बोली ये किस तरह की आकरिती है दिखने में तो ये किसी इंसान जैसा लग रहा है लेकिन इन सब के सिर पर सेह बने हुए है ये इंसान की तरह तो नहीं है लेकिन हाथ पर से तो ये इंसान जैसे ही लग रहा है आखिर ये लोग हैं कौन सबसे पहले तो सामने वहां बड़ी सी मूर्ती की पेंटिंग थी और उसके आज पास टोटल तेरा छोटे छोटे इंसानों की आकरिती बनी हुई थी जो अपना हाथ उपर किये मूर्ती के सामने घुटनों के बल बैठे होए थे और मूर्ती के ठीक सामने एक बड़ा कटोरा जिसमें लाल रंग से पेंट किया हुआ था मानों उसमें खून भरा हो तभी धीरे से तारा के कान में किसी के फुसपुसाहट की आवाज आई तारा तारा एकदम से पीछे पल्टी उसके पीछे तो कोई नहीं था लेकिन उसकी नजर मुंबत्ती की रोश्नी में अपने साम से चीखी और तभी उस कमरे का दर्वाजा खुल गया दर्वाजी पर विकी की माँ खड़ी थी जो गुस्से में तारा को घूर कर देख रही थी